नकली आईल बनाने वाले आधा दर्जन गोदामों पर टिकमगर पुलिस ने बड़ी कारिवाही करते हुए 15 लाख से अधिक राशी का नकली आईल जब्त किया है टिकमगर भुपाल से आये केस्टरल कमपनी असिस्टेंट मैनेजर अमित चंगी ने सागर संभाग के आईजी अनिल स्रमा को शिकायत की थी बड़े पेमाने पर टिकमगर में नकली अवेद आयल बना कर बेचा जा रहा है जिसके चलते आज आईजी सागर के निर्देशन में पुलिस अधिक्षक प्रसंत खरे के मार्गदर्शन में SGOP योगेंदर भधूरिया ने राजस नामदेव और ओम अगरवाल के निवास पर शापा मार कर काफी मात्रा में नकली केस्टरल जब्त किया तिकमगर से मनच खरे की रिपोर्ट इनके पूरे कटर और तमाम रंग जो से मिलाते थे पुराना आइल यूस करते रहे और इस परकार से बढ़िया तरही के से पैक करके इनको हूब हूब इला के उसको बेच देते और सप्लाई कर देते थे तर नकली आइल जो था इसका एक ही मिला उसके बाद बहुत दूसरी खबर आई थी पहले से हमारे पास दूसरी जगे भी है वो मग्रवाल उनके है और एक और नाम आया है इसमें राणू अपरवाल गूपे शकरवाल रानू दूपे शकरवाल यहां भी छापामार कारवाई हुई है इस सभी जगों की अभी अभी आपई या नहीं हुई है का रवाई चल रही है तरह टाउंटिंग करेंगे इसका पूरा इस प्रकार का मैटीरियल बलग फाली ड्रम है भरे हुए ड्रम है और उसमें है और इसके अलावा गत्य के जब्बे जो पैकिंग वगरे करते थे और कटर तमाम किसम का स्थामान इस प्रकार से यह नकली प्रकार से यहां एक मिल गया है अभी अभी एक और आगे की सुचना के कुछ मिल दी रूस्पे भी असका टोटाल अभी केल्पूरेशन किया जा रहा है लेकिन यह लाखों का है बंदा लाग के आसपास तो भी सभी नोंने बताई दिया था कि हो गया है तो केस्ट्राल और सर्वो इरो कंपनिया तो इंके घंठ का ला गय clown को से आगे थे हैं क्षिग सेज़न आगा लेके थे वार्य था था इनके विरुद किन धारा उंके धाराएं के विदाराएं हैं और यह द्याक्तर मौहीर ज Chief तिज्ब्रnant चरवैया अते हरुक्पनी के तैम पूरी तहकी करते थे यह भी पूरी तहकी कात की जाएगी इनके पेपर्स भी पूरे जब्त हो जा रहे हैं हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल को सबस्क्राइब करें और पास में लगें बेल आइकोन को दबाना बिल्कुल भीना भूलें